Hello everyone, welcome to Gyanlab once again. So बच्चों, आज हम लोग बात करने वाले हैं हमारे spot round के बारे में कि सर spot round क्या होता है, कैसे होता है, उसमें क्या क्या चीज़ें होती है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। बच्चे लोग वीडियो पूरी देखते नहीं हैं और उससे पहले वो लोग कमेंट में डाउट पूछने लगते हैं। मैं ट्राई करूंगा इस वीडियो में आपको सारे डाउट्स क्लियर करने के लिए, इसलिए ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन इसको स्किप मत करना, लास्ट तक जरूर देखना। और अगर आप लोग ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो ताकि आपको ऐसे अपडेट्स मिलते रहे। तो सबसे पहली बात, यहाँ पर spot round क्या होता है पहले समझते हैं कि sir what is spot round. ये spot round what is this sir, ये कौन सा नया जानवर है? तो जैसे कि आप लोगों को पता था कि इस साल में एडमिशन प्रोसेस में क्या किया था गवर्नमेंट ने या फिर बोल सकते हो सीईटी सेल ने, कि आपके सिर्फ दो कैप राउंड रखे थे, तीसरा था आपका spot round. मतलब क्या सर, तो मान लो जो आपका एडमिशन होता है, जो आपका एडमिशन होता है, मैं यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म यूज़ कर रहा हूँ, वो आपके तीन पार्ट्स में हुए थे। कैसे हुए थे सर? पहला पार्ट हुआ था आपका कैप राउंड वन के थ्रू, सेकंड हुआ था आपका कैप राउंड टू के थ्रू, बराबर है, येस और नो? हाँ सर। अभी इनमें से अगर कोई कॉलेज में सीट रह जाती है, अगर कोई कॉलेज में सीट वैकेंट रह जाती है तो वो आती है आपकी spot round में। कहाँ पर आती है सर वो? वो आती है आपकी spot round में। और तो सर ये spot round पता कैसे चलेगा, कभी है क्या है, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन दीजिए सर। तो इसका मैं एक एग्जाम्पल लेके आपको समझाता हूँ। मान लो एक कॉलेज है एक्स वाई जेड, मान लो एक कॉलेज है एक्स वाई जेड, इस कॉलेज में थी टोटल हंड्रेड सीट्स। कितनी थी सर? टोटल हंड्रेड सीट्स थी। उसमें से आपको पता है कि हर कॉलेजेस में दो टाइप की सीट्स होती है, एक होती है कैप राउंड जो नॉर्मल इसके लिए होती है, गवर्नमेंट प्रोसेस के लिए होती है, और एक होता है मैनेजमेंट कोटा। क्या होता है? एक मैनेजमेंट कोटा होता है, करेक्ट है, जहां पर आप लोग डायरेक्ट एडमिशन जाके ले सकते हो by giving them donations etcetera etcetera, ठीक है। तो हम लोग मान के चलते कि जो कैप राउंड के लिए सीट्स एलोकेशन था वो था एटी सीट्स। कितना था सर? एटी सीट्स। और जो मैनेजमेंट कोटा था वो था ट्वेंटी सीट्स का। किसके लिए था? ट्वेंटी सीट्स के लिए। एकदम ध्यान से सुनते जाना, आपको दो की स्पीड में सुनोगे तो भी चलेगा, लेकिन ध्यान से सुनना। एटी सीट्स कैप के लिए हो गई फिक्स और अपनी बाकी की सीट्स हो गई मैनेजमेंट की, ठीक है। तो ये मैनेजमेंट कोटा है भैया, इसमें आपको क्या करना पड़ता है, इसमें आपको कॉलेज में जाना पड़ता है, कॉलेज में कुछ डोनेशन देना पड़ता है, प्लस फीस देना पड़ता है। अगर आप लोग यहाँ पर डायरेक्ट मैनेजमेंट से जाते हो तो आपको कोई भी स्कॉलरशिप का बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको प्लस कोई भी स्कॉलरशिप के लिए आप लोग एलिजिबल नहीं रहोगे। इसके बहुत सारे डिसएडवांटेजेस है, लेकिन फिर बाद में आ जाता है अपन, उसके बारे में और बातें करेंगे अपन। यहाँ पर जाओ एट्टी सीट्स पे। अभी ये एटी सीट्स तीन पार्ट्स में डिवाइडेड थी, तीन में नहीं दो में थी इस बार, कैप राउंड वन में और कैप राउंड टू में। मान लो कैप राउंड वन में कुछ सीट्स चले गई, कितनी सीट्स चले गई सर? मान लेते हैं कि फिफ्टी सीट्स फिल हो गई। कितनी सीट्स? फिफ्टी सीट्स फिल हो गई। और कैप राउंड टू में बाकी की थर्टी में से ट्वेंटी सीट्स फिल हो गई। तो यहाँ पर बचा कितना सीट्स सर? दस सीट बचा। अरे बाप रे, वाह, वेरी गुड सर, दस सीट बचा है। तो ये दस सीट अभी वो कॉलेज क्या करेगा, वो कॉलेज अपनी वेबसाइट पे या फिर किसी लोकल न्यूज़पेपर पे या कहीं पे भी वो एडवर्टाइजमेंट डालेगा। तेईस तारीख से काम चालू होगा। कब से चालू होगा? तेईस तारीख से, ठीक है। मैं वो भी बताने वाला हूँ डेट कब से क्या क्या चालू होने वाला है। तो क्या करेगा वो दस, ये दस सीट के लिए वो क्या करेगा, एडवर्टाइजमेंट डालेगा। वो ये दस सीट के लिए ये बोलेगा कि हमारे कॉलेज में इतनी दस सीट खाली है, ये spot round के लिए भरा जाएगा। क्या करा जाएगा? भरा जाएगा। अभी सर ये कैसे होता है ध्यान से सुनना। अभी दस सीट में इसमें कुछ सीट अगर कैटेगरी की बची होगी तो कैटेगरी में मिल जाएगी आपको, अगर नहीं होगी तो नहीं मिलेगी। टी एफ डब्ल्यू एस का मिलता है क्या? नहीं सर, मैं तो यही बोलूँगा कि टी एफ डब्ल्यू एस का सीट तो पहले ही भर जाता है स्टार्टिंग में, क्योंकि एक या दो सीट्स होता है यार, वो तो टी एफ डब्ल्यू एस वाले पहले ले लेते हैं। ये दस सीट, दस मान लो दस आपकी सीट है कैप राउंड में, spot round में, तो दस में से अभी वो क्या करेंगे, एडवर्टाइजमेंट डालेंगे। आपको हर कॉलेज की, जो कॉलेज में आपको जाना है उस कॉलेज की वेबसाइट आपको चेक करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो है spot round की इन्फॉर्मेशन आपको सीईटी की वेबसाइट पे नहीं मिलने वाली है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको उस कॉलेज की वेबसाइट पे मिलेगी। और हर कॉलेज का spot round कंडक्ट करने का मेथड अलग अलग होता है, ये भी आप लोग दिमाग में कहीं पे फिक्स कर लो। क्या बोला सर आपने कि हर कॉलेज का अलग अलग मेथड होता है spot round कंडक्ट करने का। अभी सर ज़रूरी है क्या हर कॉलेज में spot round होना? नहीं, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अगर कॉलेज की सीट नहीं बची तो कैप राउंड में ही फिल हो गई तो, मान लो आईसीटी है, तीस ही सीट है, वो तो फर्स्ट और सेकंड राउंड में ही फिल हो जाएगी, spot round में बचेगा ही नहीं सीट, एक भी सीट नहीं बचेगा, तो उसमें spot round होगा ही नहीं, ठीक है। और बाकी के बहुत सारे कॉलेजेस है जिसमें बहुत प्राइवेट कॉलेजेस है, बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस है। गवर्नमेंट में बचता है तो वो लोग तो spot round निकाल देते हैं, लेकिन अगर सीट ही नहीं रहेगा तो spot round होएगा ही नहीं। समझ में आ रही बात है? तो ये सारी चीज़ आपको कहाँ पर पता चलेगी? सब के सब आपको कॉलेज की वेबसाइट के ऊपर पता चलेगी। सर कॉलेज की वेबसाइट कहाँ से ढूंढे? आपको कॉलेज का नाम पता है, वो कॉलेज का नाम गूगल पर डालो, आपको उसकी वेबसाइट मिल जाएगी, ठीक है। और सेकेंड बहुत अच्छा सजेशन मैं दूंगा कि उस कॉलेज में जाके विजिट कर लो, वहाँ की जो एडमिशन टीम है उनसे आप बात करोगे तो आपको इस spot round के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दे देंगे, बता भी देंगे कि सीट खाली है कि नहीं है, तो आपको वो भी पता चल जाएगा कि सीट आखिर सर मिलने वाली है कि नहीं मिलने वाली है। तो ये आपको करना पड़ेगा दो काम, क्या करना पड़ेगा, वेबसाइट चेक कर सकते हो और सेकंड आपको कॉलेज विजिट करके आप लोग वहाँ पर पूछ सकते हो। और अगर सीट सर खाली नहीं हुई तो सेकंड ऑप्शन क्या है सर कि मुझे नहीं सर मुझे है ही नहीं, तो भैया मैं क्या बोलूँगा, भैया जाओ मैनेजमेंट कोटा से। मैनेजमेंट कोटा में क्या करना पड़ेगा सर, डोनेशन भरना पड़ेगा। डोनेशन सर कितना होता है, हर कॉलेज का अलग अलग रेट होता है, उनका रेट चार्ट होता है। आप लोग डोनेशन देते टाइम बार्गेनिंग भी कर सकते हो, लेकिन बार्गेनिंग कभी होती है पता है आपको, जब डिमांड कम हो। मान लो अगर एक कॉलेज है जिसमें दस सीट बाकी है या फिर पाँच सीट बाकी है, लेकिन उसको भरने के लिए हमारे पास बीस बच्चे हैं, तीस बच्चे हैं, तो भैया ये कॉलेज ज़्यादा डिमांड करेगा, भैया पाँच लाख दो, दस लाख दो, और बहुत सारे जितने भी वो मांग सकते हो लोग मांगेंगे, ठीक है। तो थोड़ा बहुत बार्गेनिंग करके आप लोग ले सकते हो, थोड़ी बहुत पहचान निकाल के ले सकते हो। तो ये हो गई बात मैनेजमेंट सीट्स की, ये हो गई बात अपनी spot round की। तो आपको क्या करना है, कॉलेज विजिट करना है, वेबसाइट चेक करते रहना, तो आपको वहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सेकंड जो बच्चे डाउट पूछ रहे थे कि सर मुझे कैप राउंड वन में या फिर कैप राउंड टू में मुझे मिला है, तो क्या मैं कैप राउंड थ्री ये spot round में जा सकता हूँ? तो आंसर है येस, आप लोग जा सकते हो, लेकिन मैं आपको एक ही सजेशन दूंगा कि आप लोग कैप राउंड वन और कैप राउंड टू के जो कॉलेज है उसमें एडमिशन ले लो। उसके बाद में आप लोग spot round में जा सकते हो। spot round बाद में आप लोग क्या कर सकते हो, कॉलेज ये कर सकते हो, शिफ्ट कर सकते हो। शिफ्ट मतलब उस कॉलेज से एडमिशन कैंसिल करके पूरी फीस रिफंड करके आप लोग spot round में अगर आपको अच्छा कॉलेज मिला तो वो कॉलेज आप लोग ले सकते हो। येस, तो ये भी आप लोग कर सकते हो अगर आपको ये करना है तो।
नेक्स्ट, सर मुझे एक भी कॉलेज नहीं लगा है, ना कैप राउंड वन में लगा ना कैप राउंड टू में लगा, तो क्या मैं spot round में जा सकता हूँ? तो आंसर इज येस, आपके लिए ही तो बना है ये। लेकिन spot round होता है ना, वो बहुत ही खतरा वाली बात होती है, बहुत खतरा होता है, ठीक है। कैसे सर खतरा है? प्रॉब्लम ये है कि spot round में आपको जब एडमिशन, जब spot round चालू हो जाता है, हर कॉलेज का अलग अलग जो भी होता है डेट होगी, उस कॉलेज में आपको प्रेजेंट रहना पड़ेगा उस टाइम पे। अगर आप लोग उस कॉलेज में प्रेजेंट नहीं रहोगे तो आपको वो सीट नहीं मिलेगी। तो आप लोग बता सकते हो मुझे कि एक कॉलेज में आप लोग कितनी बार प्रेजेंट हो सकते हो? बहुत सारे कॉलेज में आप लोग कब एक ही कॉलेज में एक बार प्रेजेंट हो सकते हो? मैं खुद ही कंफ्यूज हो गया फिर से। <laughs> आप लोग एक कॉलेज में एक टाइम पे प्रेजेंट हो सकते हो, तो यही इसका ड्रॉबैक है। spot round का ड्रॉबैक क्या है कि आप लोग एक ही कॉलेज में आप लोग बैठ सकते हो, क्योंकि आपको हर कॉलेज में प्रेजेंट रहना पड़ेगा at the time of admission, at the time of cap ये spot round. अगर आप लोग प्रेजेंट नहीं रहोगे तो वो सीट किसी और को चली जाएगी, ठीक है। अभी ये हो गई बहुत बहुत सारी कहानी। अभी और कुछ पूछ रहे थे बच्चे लोग कि सर टी एफ डब्ल्यू एस की सीट बचेगी क्या? इसका आंसर मैंने पहले ही दे दिया सर। रिजर्वेशन, अगर रिजर्वेशन का सीट बचा होगा, मैं बोल देता हूँ अभी भी फिर से कि अगर मान लो यहाँ पर दस सीट बची थी, उस दस सीट में से दो सीट्स रिजर्वेशन की थी और बाकी सब ओपन वाली थी, तो दो में से मेरिट नंबर लगेगा। मेरिट नंबर समझो मान लो कि यहाँ पर दो सीट्स है, दो सीट्स के लिए पांच बच्चे आ गए, तो उन पांच बच्चों का क्या लगेगा? मेरिट लगेगा, वन टू थ्री फोर फाइव। तो भैया क्या मिलेगा आपको? वन और टू वाले आएंगे यहाँ पर पहले, क्योंकि मेरिट के बेस पे यहाँ पर spot round भरा जाता है। यस, तो आपको ध्यान रखना है, ध्यान रखना है कि आपको हमेशा मेरिट के बेस में ही आपको spot round में मिलता है एडमिशन, ऐसे नहीं मिलने वाला, ठीक है। कि आप लोग सोच लो कि हाँ सर ऐसे मिल जाएगा एडमिशन, नब्बे परसेंटाइल वाला कॉलेज है लेकिन मुझे इतने में ही मिल जाएगा, तो नहीं, नहीं मिलने वाला। वहाँ पर भी आपकी क्या लगती है, कैटेगरी लगती ये लगती है, मेरिट लिस्ट लगती है, फिर उसके बाद में आपको एडमिशन मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद में मैंने ऑलमोस्ट सारे डाउट्स क्लियर कर दिए, अगर फिर भी आपको डाउट रहेगा तो आप लोग पूछ लेना। और, और कुछ डाउट बच्चे क्या, और कुछ मैं भूल रहा हूँ क्या? नहीं, तो आप लोग जा सकते हो। बस ड्रॉबैक यही है कि आपको एट ए टाइम प्रेजेंट होना पड़ेगा। कैसे वैकेंट सीट्स पता चलेगी सर? वो लोग अपनी वेबसाइट पे बताएंगे कि ये ये सीट्स वैकेंट है, आप लोग उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आपको अप्लाई करना है तो एक मेरिट लिस्ट लगेगी, उसमें आपको पता चलेगा कि आप कौन से मेरिट नंबर पे हो। पहले मेरिट नंबर पे होगे तो आपको वो सीट मिल जाएगी। लेकिन अगर बहुत सारा कॉम्पिटिशन हो जाता है भैया, नॉर्मल सी बात है कि एक कॉलेज के लिए अभी दस बारह पंद्रह बच्चे रहते हैं, और अगर सर spot round में भी नहीं लगा तो दूसरा ऑप्शन है मैनेजमेंट कोटा, या फिर तीसरा ऑप्शन है एक साल का ड्रॉप लेना, जो कि सजेस्टेड नहीं है। सो, इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं समाप्त। रुक जाओ, उससे पहले आपको डेट पता करनी थी ना, ये लो सर डेट। डेट क्या है सर, यहाँ पर देखो, for government, government aided, unaided institute, vacant seats if any institute irrespective institute will complete the admission activity in the following manner. तो यहाँ पर देखो 23 से 29 के बीच में आपका ये कहानी होने वाला है, ठीक है। तो ये 23 से 29 के बीच में आपको हर कॉलेजेस का एडवर्टाइजमेंट करेंगे, वेबसाइट पे अप्लाई करेंगे, वेबसाइट पे पब्लिश करेंगे, ठीक है। तो आपको जाके देखना है, अप्लाई करना है, ठीक है। अप्लाई करने के बाद में वो मेरिट लिस्ट लगेगी, उस मेरिट लिस्ट के बेस पे आपको जो बची हुई spot round की सीट्स है वो आपको मिलने वाली है, ठीक है। और बस आपको क्या करना है, सारे डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रखने हैं, सबको स्कैन करके रखना है, सबको पाँच पाँच छः छः कॉपी निकाल के रखनी है।
और बस इसी का अपन इस वीडियो को करते हैं समाप्त। अगर फिर भी अगर कुछ भी डाउट बचता है तो आप लोग कमेंट करके बता देना। 23 को मैं एक और बार एक वीडियो बना दूंगा कि spot round process has started, ठीक है, उसके लिए क्या क्या आपको डूज एंड डोंट्स करने हैं, तो वो अपन देख लेंगे। फिर से एक और बार वीडियो मैं बना दूंगा कि और कुछ मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती है तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगा। ओके, तो चलिए इस वीडियो को करते हैं समाप्त, मिलते हैं next time, bye everyone, take care.